तो हेलो फ्रेंड, तो welcome back and फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल गेट Update में। यहाँ पे आज अभी बात करेंगे कि अभी जो सर्कुलर निकल के आ चुका है पीजी एडमिशन से रिलेटेड, अभी हमें कल और आज दो वीडियो अपलोड किया था, ठीक है। उसके बारे में देखा था कि आपके डॉक्यूमेंटेशन का क्या प्रॉब्लम था, आपका एप्लीकेशन फॉर्म प्रोसीड नहीं हो रहे थे, ठीक है। बट फाइनली यहाँ पे आपका नोटिस आ चुका है, सर्कुलर निकल चुका है आपके एडमिशन रिलेटेड, ठीक है। शेड्यूल जो है आपका पूरा यहाँ से हम चेकआउट करेंगे, स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें हम यहाँ से चेकआउट करने वाले हैं, ठीक है। आज के पच्चीस तारीख है, आज ये अभी रिसेंटली अभी थोड़ी देर पहले ये अपलोड हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप कोर्सेज देख सकते हैं, ठीक है। एम ए है, एम कॉम, एम एस सी, ठीक है, मास्टर ऑफ जितने भी कोर्सेज है आपके नॉन सी ठीक है, ओके, उनके लिए यहाँ पे शेड्यूल आ चुका है दो हज़ार इक्कीस बाईस के एडमिशन के लिए, ओके। तो फाइनली यहाँ पे फर्स्ट स्टेज आपकी रहेगी फिलिंग ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म 27 से 4 तारीख के बीच में आपको आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है, अप टू 5 बजे तक, ठीक है। वेबसाइट आपको दिए गए हैं, उसके लिंक भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। डायरेक्टली वेबसाइट भी उन्होंने अपलोड किया है उनकी वेबसाइट के ऊपर, तो वहाँ से भी आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो सिंपली ये प्रोसेस रहेगी, रजिस्ट्रेशन करना, आपका एप्लीकेशन फॉर्म भरना है सत्ताईस से चार तारीख के बीच में, ओके। उसके बाद सेकंड ऑप्शन जो यहाँ पे लिखा है display provisional merit list of eligible candidate on website, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्रोविजनल लिस्ट की बात हो रही है, मतलब जो लोग अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे, ठीक है, तो उसमें जो लोगों का करेक्ट रहेगा एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है, कुछ करेक्शन नहीं रहेगा, सारी चीज़ें ओके रहेगी, तो उनके एक मेरिट लिस्ट लगेगी, मतलब इतने लोग आपके एलिजिबल है, इनका फॉर्म ओके है और ये अगले प्रोसेस के लिए अप्लीकेबल है, ठीक है। बस इतना ही मीनिंग होता है। उसमें सारे लोगों का एप्लीकेशन फॉर्म जिनका एक्सेप्ट हुआ है उसका फॉर्म का आपको नाम दिख जाएगा उन सारे स्टूडेंट्स का, वो होता है प्रोविजनल मेरिट लिस्ट, ठीक है, जो कि छः तारीख को आपको मेरिट लिस्ट आपको मिल जाएगी पाँच बजे तक। उसके बाद third option, if any case किसी का अगर नाम नहीं आता उस लिस्ट में, कुछ करेक्शन होता है उनके एप्लीकेशन फॉर्म में, तो, तो उनको एक दिन का टाइम दिया जाता है, छः से सात आपका एक दिन का टाइम रहेगा, उसमें आप करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद डिस्प्ले होगा फाइनल मेरिट लिस्ट, ठीक है, मतलब जितने भी लोगों का फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है उन लोगों की एक लिस्ट दिखेगी कि इतने सारे लोगों का फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है और सारे लोग ऑप्शन फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद सेकंड आपका फिफ्थ नंबर पे रहेगा आपका एप्लीकेशन फॉर्म, ऑप्शन फॉर्म आपको फिलअप करना पड़ेगा राउंड वन के लिए, ठीक है, जो कि नौ से ग्यारह के बीच में आपको फिलअप करना पड़ेगा, ओके। तो ये सारी चीज़ें होने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपका बचता है main and important application option form, जो कि आपको नौ तारीख से ग्यारह तारीख के बीच में भरना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें किस तरीके से फॉलो करना है, ये सारी चीज़ें हम अगले वीडियो में सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप देखने वाले हैं, ओके। चैनल पर नए हो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके बाद है यहाँ पे ओके एक मिनट हाँ ठीक है ठीक है। इसके बाद यहाँ पे सिक्स नंबर पे display allotment seat on the website, ठीक है। अब जिन जिन लोगों का नाम आ चुका है, जिनका नंबर लग चुका है, ठीक है, उनके एक लिस्ट लग चुके होते हैं, अपलोड किया रहता है यूनिवर्सिटी वेबसाइट के ऊपर, जहाँ से आप एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं वहाँ पे, ठीक है। आप जैसे जिन लोगों का नाम नंबर लग चुका है किसी पर्टिकुलर कॉलेज में, जब वो अपने लॉगिन आईडी से अपना यूजर आईडी से साइन इन करते हैं तो उनके अकाउंट पे ही उनका एक ऑप्शन एप्लीकेशन फॉर्म में लिखा होता है कि आपको इस इस कॉलेज में आपको नंबर लग चुका है और आप एलिजिबल है इस इस पर्टिकुलर कॉलेज में, ठीक है। ये सारे इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगा अगर आपका नंबर लगता है किसी पर्टिकुलर कॉलेज में तब, ओके। तो सिंपल सा होता है, यहाँ पे एक लॉगिन आईडी आपसे आपको मिल जाएगी कॉलेज के लॉगिन आईडी, उसके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं, ओके। इसके बाद एट नंबर पे रिपोर्टिंग टू कॉलेज, जिस कॉलेज में आपका नंबर लग चुका है, मतलब आप जब लॉगिन आईडी पे ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको सारी चीज़ें मेंशन दी जाएगी कि आपका पर्टिकुलर कॉलेज में आपका नंबर लग चुका है, ठीक है। तो आप जिस जिस कॉलेज में आप जिस, जिस जिसका नंबर लग चुका है उस पर्टिकुलर कॉलेज में आपको फिजिकली जाना पड़ेगा, आपको डॉक्यूमेंट लेके आपका रजिस्ट्रेशन जो आपका जो रजिस्ट्रेशन जो फॉर्म भरा वो और आपका आपका जो नंबर लगा वो अलग से फॉर्म मिलता है आपको, वो सारी चीज़ें आपको लेके पर्टिकुलर कॉलेज में आपको जाना पड़ेगा, ओके। ये सारे बात होने के बाद आपका फर्स्ट राउंड की प्रोसेस हो जाती है ख़त्म, ठीक है। उसके बाद आपका डिस्प्ले हो जाएगी कि फर्स्ट राउंड के बाद सेकंड राउंड के लिए कितने सीट वैकेंट है, आपको अपने वेबसाइट के ऊपर शो हो जाती है सारी चीज़ें, ओके। बस सेम प्रोसेस आपको फिर फॉलो करनी होती है, जैसे कि यहाँ पे तेरह नौ नंबर पे रिपोर्टिंग दो कॉलेज, ठीक है। अगर आपका फिर सेकंड ऑप्शन फॉर्म में आपका नंबर लगता है तो आपको फिर देखिए इलेवन नंबर से टेंथ नंबर से देखिए, ठीक है, टेंथ नंबर से फिर से आपको आपका राउंड टू के लिए अपना ऑप्शन फॉर्म भरना पड़ेगा, सिमिलरली जैसे राउंड वन के लिए भरा। सिमिलरली ट्वेल्थ नंबर पे आपको इश्यू होगा आपका अलॉटमेंट लेटर, अगर आपका नंबर लगता है किसी पर्टिकुलर कॉलेज में तब। तेरहवें नंबर पे आपका है यहाँ पे रिपोर्टिंग दो कॉलेज, जैसा हमने फर्स्ट राउंड में आप करते हैं, अगर आपका किसी कॉलेज में नंबर लगता है तो आप एडमिशन के लिए जाते हैं फिजिकली, वही प्रोसेस को फॉलो करना है आपको, ओके। उसके बाद सिक्सटीन को आपको काउंसलिंग राउंड होता है, मतलब स्पॉट एडमिशन होता है। अगर बचे हुए कुछ सीट होती है, ठीक है, तो वो आपकी पच्चीस तारीख को शो होने वाली है, हो जाएगी। एंड फाइनली आपका स्पॉट राउंड हो जाता है एक, कि जिन जिन जितने जितने कॉलेज में एडमिशन से कुछ लोग नहीं करते हैं या कुछ सीट वैकेंट होती है, तो आपको एक लास्ट चांस होता है स्पॉट एडमिशन का। पर्टिकुलर कॉलेज में आपको फिजिकली जाना पड़ता है, वहाँ पे आपका नाम देना पड़ता है, ठीक है। तो एक दिन आपको एक फिर से सर्कुलर आपके लिए निकल के आता है कि स्पॉट एडमिशन्स के लिए इन डॉक्यूमेंट के लेकर आपको किसी पर्टिकुलर जगह पे बुलाया जाता है यूनिवर्सिटी में, तो वहाँ पे आपको जाना होता है, ठीक है। ये सिंपल सी प्रोसेस रहेगी आपके एडमिशन्स से रिलेटेड। अब किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है, किस तरीके से आपका ऑप्शन फॉर्म भरना है, सारे के सारे चीज़ें हम स्टेप बाय स्टेप अगले वीडियोज़ में जैसे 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 ये सारी चीज़ें डेट के हिसाब से चलेगी उसके हिसाब से हम वीडियो भी बनाते जाएंगे, ठीक है। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि जो भी आपके अपकमिंग अपडेट्स आते रहेंगे एडमिशन रिलेटेड हम आपको प्रोवाइड कर सके। अब तक तब तक के लिए thank you.